इस समय की सबसे बड़ी निउस भारत और कैनाडा को लेकर आ रही है और ये निउस अबडेट भारत और कैनाडा के बीच खालिस्तानी आतंगवादी हरदीब सिंग निजर की हत्या को लेकर जो हाली में कॉंट्रोर्सिय स्टार्ट हुई है उसी से सम्मधित है अब ये उसकी हत्या के पीछे भारत की सरकार और भारत की इंटेलिजन्स एजनसी के शामिल होने के सबूत मिले हैं। तरीके से रियक्ट करते हुए भारत की सरकार ने भी टीट फॉर टैट मूँ में नियू देली में जो कनाड़ा की अमबसी थी उसमें से भी एक सीनर डिप्लोमेट को एकस्पैल करने की घोशना की। कि खव़ निकल कर आ रही है कि इस पूरी डेवलापमेंट के उपर कनाड़ा की सरकार ने फाइफ आइस की जो ये अलाइंस है जो अपस में इंटेलिजन्स शेर करती हैं जिसमें यूके, अमेरिका, अस्टेलिया और न्यूजिलैंड भी हैं। इन सब देशों ने इस मसले के उपर कनाड़ा को सपोर्ट करने से इंकार कर दिया था। रेफरेंस के लब की स्क्रीन के उपर वाशिंग्टन पोस्ट के आर्टिकल का स्क्रीन शॉट है। इशू करने से पूरी तरह से इंकार कर दिया। अब कैनड़ा ने इन सब से रिक्वेस्ट की थी कि ये सारे देश मिलकर कैनड़ा की सरकार के साथ मिलकर एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी करें। और भारत की सरकार को ये मैसेज देंगी भारत की एजनसीज एंटी इंडिया खालिस्तानी कैम्पेइन को रोकने के लिए जो रास्ता अपना रही है वो इंटरनेशनल नॉम्स और इंटरनेशनल रूल्स और लॉस के बिल्कुल खिलाफ है और एक लोकतांतरिक देश का इस तर भारत की सरकार के खिलाफ दिये जा रहे हैं वो पुकता तोर पर सही है या फिर नहीं इस चीज़ को भी कंफर्म नहीं किया जा सकता है इसलिए सभी देश भारत की सरकार के खिलाफ कोई भी जॉइन स्टेटमेंट नहीं देंगे अब सबसे पहले तो कैनेडा की सरकार और कन नाम है Pierre Polivore उन्होंने भी पिछले कल Justin Trudeau की statement के बाद एक statement जारी की है जिसमें उन्होंने क्या कि Justin Trudeau जो भी भारत के उपर आरोप लगा रहे हैं उसमें उनको साफ तार पर सारे के सारे facts सब के सामने रखने चाहिए और जिस तरह की statement Justin Trudeau भारत को लेकर दे रहे हैं इस तरह की कारवाई उन्होंने तब क्यों नहीं की जब उनको सबूत मिले थे कि चाइना केनडा की इंटरनल पॉलिटिक्स के अंदर यहां पर इंटरफेय कर रहा है यानि भारत को लेकर तो जस्टिन टूडो इतने अग्रेसिव हो गए हैं चाइना को लेकर जस्टिन टूडो ने सबूत मिलने के बाद भी इस तरह से क्यों नहीं रियक्ट किया था कहने का मतलब है कि जो कैनडा की इंटरनल पॉलिटिक्स है और जो कैनडा की ओपोजिशन की पार्टीज हैं वो भी कैनडा के प्राइम निस्टर जस्टिन टूडो के उपर अटैक कर रही हैं इसके साथ ही ना सिर्फ भारत बलकी कैनडा से लेकर कई सारे वेस्टर देशों के अंदर जो बड़े बड़े थिंक टैंक्स हैं उनका ये साफ तोर पर कहना है कि कैनडा के प्राइम मिस्टर का अपनी पारलेमेंट के अंदर एक एमरजेंसी सेशन में भारत के उपर इस तर जिसमें वो थोड़े नरम पढ़ते दिखाए दे रहे हैं। त Zhu endured के जाएगी। हम इस मसले में काम ये की शांत रहेंगे। हम अपने democratic principles और democratic values येनि की लोकतांत्रिक सिथान्तों और लोगतांत्रिक मौलियों के अपर पूरी तरह से कायम रहेंगे। हम इस case में सबूतों का पालन करेंगे और ये सुनिश्चित करेंगे कि पूरे का पूरा काम सभी के लिए निश्पक्षता से हो। इसके साथ ये उन्होंने का कि उनकी सरकार केनडा की इंटेलिजन्स अजेंसी के साथ मिलकर इस मुद्दे को लेकर बहुती गंपीरता से काम कर रही थी। वो पहले ये सुनिश्चित करना चाहते थे कि इंटेलिजन्स अजेंसी का अनलिसिस किस तरफ चाह रहा है और क्या इशारा कर रहा है। फार साइटेड हो जिसकी सोच काफी दूर दर्शी हो जो आने वाले एक डेट साल के लिए नहीं अपने खुद की पॉलिटिक्स के लिए नहीं बलकि देश के अगले 10-15-20 सालों के बविश्य के लिए और अपने देश की फ्यूचर जेंरेशन के लिए काम करें। और भारत के उपर इतने गंबीर आरोप लगाना वो भी इन्वेस्टिकेशन को पूरा किये बिना इससे भारत और कैनाडा के जो आपस में बैलेटर रिलेशन्स हैं वो अनप्रिसिडेंटेड लेवल के उपर डैमेज होंगे।